जय हिंद दोस्तों, झारखंड के ऐतिहासिक स्थल और पुरातात्विक अवशेष को यहाँ देखने का प्रयास करेंगे और चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ से एक क्वेश्चन अच्छा देखने को मिलेगा, चाहे आप JPSC का एग्जाम दे, JSSC का एग्जाम दे, चाहे झारखंड का कोई भी एग्जाम देंगे तो यहाँ से अच्छा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, चीज़ों को समझते चलिएगा और लिख कर पढ़ाएंगे। कहने का मतलब है कि अब हम लिख कर पढ़ाएंगे, आप लोग हो सके तो कॉपी पेन पेपर लेकर बैठिएगा और साथ साथ में लिखते भी चलिएगा। एक्चुअली में क्या है कि PDF बनाते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, उसके बाद उसमें जब पढ़ाते हैं तो आप लोग जो है देखते फीडबैक उतना अच्छा नहीं आता है। तो यहाँ पर हम लिख लिख करके पढ़ाएंगे, आप देखते हैं ऐसा आता है। मतलब चैनल चलता है तो पढ़ाने में मज़ा आता है, नहीं चलता है तो पढ़ाने में मज़ा एकदम नहीं आता है, ठीक है। कुल मिलाकर अपना भी हमको तैयारी इंटरव्यू और ये सब का करना होता है, उसके बाद भी पढ़ाना होता है। देखते हैं चलता है तो मन करता है, जैसे कल दस ठो आठ ठो सब्सक्राइबर बढ़ा तो मन किया कि चलो अब पढ़ा देते हैं, और जब ऐसा नहीं होता है तो फिर लगता है कि नहीं, पता चलता है वीडियो अपलोड किए हैं दस ठो पाँच ठो सब्सक्राइबर उल्टा कम हो जाता है, तो बहुत डिमोटिवेट होता है, लगता है कि फिर छोड़ दें ऐसा। लेकिन कुल मिलाकर जब बढ़ता है तो फिर पढ़ाने का मन करता है। पता नहीं आप लोग मतलब ऐसा ऐसा बहुत लोग को देखते हैं कि जो कभी इंटर मतलब कभी नहीं फेस किया है कंपटीशन और उसके बाद भी पढ़ा रहा है तो बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है आप लोग का। लेकिन जो इतना मेहनत करके और बहुत सारा एग्ज़ाम फेस करके आपको एक्सपीरियंस भी बताता है कि ऐसे पढ़िए वैसे पढ़िए, लेकिन आप लोग का उतना अच्छा प्यार नहीं मिलता है। खैर वो अलग बात है, अब आप लोग पर डिपेंड करता है। अब देखते हैं, पढ़ाते हैं, जहाँ तक देखेंगे झेल पाते हैं तो ठीक है। मतलब क्या है ना कि अंदर से एक मोटिवेशन एकदम टूट जाता है जब देखते हैं। अभी हम खोरठा के लिए दीदी को लगाएं कि पढ़ाएंगी, उसका फीडबैक उतना अच्छा भी नहीं आ रहा है तो उसको भी मन नहीं करता पढ़ाने का। तो क्या कर सकते हैं हम, ये बस मेहनत है। देखिए कितना दिन तक कर पाते हैं, अगर आप लोग का सपोर्ट रहेगा तो चलता रहेगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ पर इसको, इसको, ठीक है, इसको को यहाँ देखना ज़रूरी है। इसको है पहले कहाँ पे, तो हजारीबाग में, हजारीबाग में, ठीक है। अब हजारीबाग में ये इसको है, तो इस यहाँ से जितना भी क्वेश्चन बन सकता है, जो पूछा जा सकता है, उसको बहुत अच्छा से जानना समझना जरूरी है, ठीक है। जैसे सबसे पहले यहाँ पर आदि मानव का चित्र जो मिला है उसको पूछा जाता है। क्या चीज़, आदि मानव, आदि मानव का चित्र जो है वो मिला है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि आदि मानव का चित्र कहाँ से मिला है, तो यहीं से मिला हुआ है, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको बहुत अच्छा यहाँ पे कि एक खुला, ठीक है, खुली सूर्य, एक सूर्य मंदिर, ठीक है, सूर्य मंदिर कहाँ से मिला है, सूर्य मंदिर, तो ये भी यहीं से मिला है। तो याद रखिएगा खुला सूर्य मंदिर यहीं से मिला है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, बढ़िया क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे। भूल भुलैया, ठीक है, भूल भुलैया, भूल भुलैया भी आपको यहीं देखने को मिलेगा, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नक्षत्र वन, ठीक है, क्या चीज़, तो नक्षत्र वन, ठीक है, नक्षत्र वन इसको बोलिए या नक्षत्र मंडल, इसको कहीं कहीं नक्षत्र मंडल भी लिखा हुआ मिलेगा, तो नक्षत्र मंडल, तो भूल भुलैया नक्षत्र मंडल, ठीक है। अंतरिक्ष में जाता हुआ मानव का चित्र, ठीक है, अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में जाता हुआ, जाता हुआ मानव का चित्र, मानव, ठीक है, मानव का चित्र, मानव का चित्र, अंतरिक्ष में जाता हुआ मानव का चित्र, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जितना भी अगर इसको से संबंधित कोई भी बात होगा तो याद रखिएगा ये हजारीबाग में है। और अंतरिक्ष में मानव का जाता हुआ चित्र यहाँ से, फिर उसके बाद खुला सूर्य मंदिर मिला है, भूल भुलैया है, नक्षत्र वन, नक्षत्र मंडल यहाँ से, अंतरिक्ष में जाता हुआ मानव का चित्र। आपसे इतना ही क्वेश्चन पूछा जाता है। बर्फ वायु और एक का जो एक गहरा भूमिगत जो गुफा है वो यहाँ से प्राप्त हुआ है, ये भी कभी-कभी पूछता है। बात आया हजारीबाग से, तो हजारीबाग की स्थापना याद रखेंगे 1833 में, सबसे पुराना जिला है ये। यहाँ पर सालपर्णी झील भी यहाँ पर है, इस मतलब ये हजार बागों का शहर हजारीबाग को बोलते हैं। सबसे अधिक, सबसे, सबसे अधिक, अधिक जो वर्षा होता है, वर्षा यहीं पर होता है जिला में। जिला में अगर पूछा जाए सबसे अधिक वर्षा कहाँ होता है तो ये हजारीबाग में होता है। लेकिन यही अगर पूछेगा कि स्थान कहाँ, कौन सा स्थान पर होता है, स्थान में सर्वाधिक वर्षा जो है, सर्वाधिक वर्षा होता है कहाँ पे, तो याद रखेंगे ये होता है नेतरहाट में, नेतरहाट। और ये है कहाँ पर, तो आप सबको पता है लातेहार में है। 180 सेंटीमीटर से अधिक यहाँ पर वर्षा होता है, 180 सेंटीमीटर से यहाँ अधिक वर्षा होता है नेतरहाट में। तो ये क्वेश्चन यहाँ पूछा जा सकता है। हजारीबाग में विनोबा भावे यूनिवर्सिटी है, याद रखेंगे, ठीक है, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग में है। यहाँ पर शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज जो है वो हजारीबाग में है। इसके बाद यहाँ पर एक जेल है, आप सबको पता होगा यहाँ पे कौन सा जेल है, आप लोग बताइएगा, जयप्रकाश नारायण जेल यहीं पर है, हजारीबाग में है। तो ये सब याद रखेंगे। संत कोलंबस कॉलेज जो है वो हजारीबाग में है, जो 1899 ईस्वी में बना था और ये सबसे पहला महाविद्यालय है झारखंड का। विश्वविद्यालय रांची है, वो 1990 में बना है, वो पहला विश्वविद्यालय 1960 में बना है रांची विश्वविद्यालय। लेकिन महाविद्यालय जो है ना वो सबसे पहला कौन है, तो ये बिन मतलब संत कोलंबस महाविद्यालय है, ये याद रखेंगे। ये सब हजारीबाग से जो इम्पोर्टेंट हुआ। और ये जो इसको है ना, ये बड़का गांव क्षेत्र में पड़ता है हजारीबाग का। तो बड़का गांव क्षेत्र हजारीबाग में देखेंगे तो इम्पोर्टेंट है, वहाँ पे बरसों पानी वो देखने वाला स्थल है, बरसों पानी, उसको याद रखिएगा, बरसों पानी, ठीक है।
और बादम का किला, दो इम्पॉर्टेंट है, बरसों पानी, बरसों पानी, और एक है कौन, बादम का किला, बादम का किला पढ़ाएंगे। बादम का किला ये हेमंत सिंह ने बनाया था, बादम का किला, ठीक है। और वो रामगढ़ राज्य का एक राजा हुआ करता था। जब डिटेल पढ़ाएंगे तो बताएंगे, थोड़ा सा इसको याद रखेंगे। अब हजारीबाग से कुछ और बात, जैसे आप पढ़ेंगे सीतागढ़, ठीक है, सीतागढ़ पहाड़ी, ठीक है, पहाड़ी। अब सीतागढ़ पहाड़ी भाई क्यों फेमस है ये, तो ये भी कहाँ है, हजारीबाग में है, ठीक है, हजारीबाग में है, ये याद रखेंगे। और इसमें इम्पॉर्टेंट है कि छठी शताब्दी का, ठीक है, छठवीं शताब्दी का यहाँ पर मिला है क्या, तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर है छठवीं शताब्दी का इम्पॉर्टेंट रहेगा बौद्ध मठ, बौद्ध मठ। और ये हाल फिलहाल का भी खुद खुदाई हुआ है, तो यहाँ से इस तरह का कुछ अवशेष मिला है। तो इतना याद रखना है कि छठी शताब्दी का बौद्ध मठ कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो सीतागढ़ पहाड़ी क्षेत्र से प्राप्त हुआ है, जो हजारीबाग में पड़ता है। हजारीबाग में एक है दूध पानी, ठीक है, दूध पानी। अब ये दूध पानी जो है ये भी कहाँ पर है, तो हजारीबाग में, हजारीबाग, ठीक है। तो ये हजारीबाग में है। तो दूध पानी से क्या मिला है, तो आठवीं शताब्दी का, ठीक है, याद रखेंगे यहाँ पे आठवीं शताब्दी का इम्पॉर्टेंट है और अभिलेख प्राप्त हुआ है, आठवीं शताब्दी का, शताब्दी का अभिलेख प्राप्त हुआ है, अभिलेख, अभिलेख प्राप्त हुआ है, आठवीं शताब्दी का अभिलेख यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो थोड़ा सा इसको याद रखेंगे, यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। एक यहाँ पर प्राप्त हुआ है बाहर गड्ढा, ठीक है, बाहर गड्ढा, ठीक है, बाहर गड्ढा जो है ये भी हजारीबाग में है। यहाँ पर तांबे का जो है, तांबे का अगर देखा जाए, तांबे की उनचास मतलब खान यहाँ प्राप्त हुआ है, खान प्राप्त हुआ है, याद रखेंगे उनचास खान का अवशेष प्राप्त हुआ है। और ये भी कहाँ पर है, तो हजारीबाग में है, ठीक है, एच जेड मतलब लिख रहे हैं हजारीबाग में, ठीक है। इसके बाद अगर आगे जाएंगे तो दुमदुम्मा, ठीक है, दुमदुम्मा। अब दुमदुम्मा से क्या प्राप्त हुआ है वो इम्पोर्टेंट है, ये भी हजारीबाग में है। तो यहाँ से प्राप्त हुआ है शिवलिंग, ठीक है, शिवलिंग याद रखेंगे, शिवलिंग यहाँ से प्राप्त हुआ है। दुमदुम्मा से क्या प्राप्त हुआ है, शिवलिंग प्राप्त हुआ है, ये इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद एक मांडू क्षेत्र, मांडू तो अभी जो है इम्पोर्टेंट यहाँ पर है कि ये मांडू जो है वो रामगढ़ में भी चला गया है, और रजरप्पा जो है वो भी, रजरप्पा कहाँ पे है, तो याद रखेंगे ये भी आपका यहाँ पर रामगढ़ में पड़ेगा। अब रामगढ़ में, रामगढ़, ठीक है, तो रामगढ़ के क्षेत्र में पड़ता है। वैसे पहले ये हजारीबाग का पार्ट था, लेकिन अब ये हो गया कहाँ का, तो ये हो गया आपका पूरी तरीका से देखा जाए तो रामगढ़ का पार्ट हो गया है। और यहाँ से मतलब पुराने समय का अवशेष के रूप में यहाँ से कुल्हाड़ी प्राप्त हुआ है। कुल्हाड़ी आपसे पूछता है सीधा कि मांडू से क्या प्राप्त हुआ है, तो कुल्हाड़ी प्राप्त हुआ है, तो थोड़ा सा ये याद रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर खुर्ची, खुर्ची मतलब जो एक छोटा कुदाल होता है जिससे फसल को खुरचना होता है, मतलब खुरचना मतलब समझते हैं कोड़ कोड़ाई की जाती है, इस तरह का बात होता है उसमें, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा याद रखेंगे। ये जितना भी बात था ना, एक रामगढ़ का ये बात हो गया, इसको थोड़ा सा यहाँ पर आप ये कर लीजिएगा क्योंकि ये रामगढ़ का था, तो ये आपका रामगढ़ का है। मांडू रजरप्पा, रजरप्पा में छिन्नमस्तिका मंदिर है, ये आप सबको पता है। और रामगढ़ की स्थापना 2007 ईस्वी में हुआ था, ये भी याद रखेंगे। सबसे छोटा जिला रामगढ़ है, 1301 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है रामगढ़, ठीक है। और ये एकमात्र छावनी बोर्ड जो है वो रामगढ़ है, ये याद रखेंगे। कैथा शिव मंदिर जो है उसको भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग ने अपना धार मतलब उसको धरोहर माना है, तो धरोहर माना है तो कुल मिलाकर देखेंगे तो वो भी कहाँ पर है, कैथा शिव मंदिर, तो ये रामगढ़ के क्षेत्र में ही पड़ता है। तो थोड़ा सा इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर रह सकता है। रामगढ़ में महिला इंजीनियरिंग कॉलेज जो है वो बनेगा और महिला विश्वविद्यालय जमशेदपुर में बनेगा। महिला विश्वविद्यालय राज्य का पहला जमशेदपुर में, लेकिन महिला कॉलेज अगर कभी पूछे तो रामगढ़, ठीक है। महिला कॉलेज कहाँ बनेगा, तो रामगढ़ में बनेगा। तो ये सब इम्पॉर्टेंट बात है, थोड़ा सा इसको ध्यान में रखना है। 12 सितंबर को ये बना था और ये 24वां जिला है, झारखंड का 24वां जिला है। त्रिकोण है ये, त्रिकोण से मतलब है ना कि इस तरह से देखिएगा, इसका इस तरह से निकलेगा। यहाँ पर थोड़ा सा ये वेस्ट बंगाल को छूता है, वेस्ट बंगाल को छूता है, इस तरह से त्रिभुजा है कार है। एक बार क्वेश्चन पूछा है कि एक कैसा शेप में है, तो त्रिभुजा कार शेप में है, तो थोड़ा इसको ध्यान में रखिएगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ले लेते हैं, मतलब कि भवनाथपुर, ठीक है। यहाँ पे गढ़वा का बात करते हैं। गढ़वा मतलब आपको पता है कि एक ऐसा क्षेत्र है जो यहाँ पर किसे उत्तर प्रदेश से भी छूता है, फिर उसके बाद बिहार से भी सीमा बनाता है, और उसके बाद देखेंगे तो छत्तीसगढ़ से, छत्तीसगढ़ से भी सीमा बनाता है, ठीक है। तो ये तीन तीन जिल, तीन तीन मतलब राज्य से सीमा बनाने वाला जिला है। तीन तीन राज्य से सीमा बनाता है कौन? तो गढ़वा। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट जिला है गढ़वा। इसको बोलते हैं, मतलब मराठी शब्द है, मराठी, मराठी शब्द है कौन सा? गढ़वा, याद रखेंगे। इसको पहले क्या बोलते थे? भवनाथपुर। गढ़वा को पहले बोला जाता था भवनाथपुर, ठीक है, भवनाथपुर, ठीक है। और याद रखेंगे गढ़वा में एक नगर उटारी क्षेत्र है जिसका विकास जो है ना वो किया जाएगा मथुरा के तर्ज पर। आप पूरा झारखंड का देखिए, गढ़वा का विकास जो होगा ना वो मथुरा के तर्ज पर होगा, मथुरा, मथुरा के तर्ज पर होगा। और पूरा झारखंड का विकास, झारखंड का विकास के लिए नीति आयोग जो है वो पेयर स्टेट बनाती है, तो गोवा के साथ मिलाई है, गोवा के साथ। तो झारखंड का विकास गोवा के तर्ज पर होगा, मतलब गोवा पेयर स्टेट है झारखंड का। आप बताइए गोवा में सब उघारे घूमल चलता है, यहाँ पर बड़ी सभ्यता संस्कृति से रहता है। गोवा बहुत डेवलप है, ये एकदम झारखंड नीचे है। आप सोच सकते हैं मतलब कहाँ राजा और कहाँ ये, आप समझ सकते हैं। तो इस तरह का कंडीशन है। लेकिन गढ़वा का विकास मथुरा के तर्ज पर होगा और ये मतलब झारखंड का विकास गोवा के तर्ज पर होगा। अब यहाँ पर बात आता है भवनाथपुर। तो भवनाथपुर का जो है यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है? तो आखेट, आखेट प्राप्त हुआ है। आखेट मतलब शिकार, शिकार। देखिए यहाँ पर जो है ना वो शिकार, आखेट मतलब होता है शिकार, मतलब भाला ले लेता है इस तरह से लोग। अब भाला ले करके जानवर को मारे हुए चलता है, या तो फिर पत्थर उत्थर से मतलब जानवर का सर उर फोड़ फाड़ करके मार करके खाता है। तो इस तरह से आखेट से शिकार किया जाता था पाषाण काल समय में। अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो उसमें आप देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पर अब क्या क्या चीज़ का शिकार करता था तो याद रखेंगे, जैसे हिरन का, हिरन का शिकार किया, उसके बाद भैंसा का शिकार किया, ठीक है, भैंसा का शिकार किया। इसके बाद जितना भी पशु है वो सब का शिकार यहाँ पर किया जाता था, खाने पीने के लिए लोग करते थे, ठीक है। और बाद में जब मध्यकालीन क्षेत्र आ गया ना, तो मध्यकालीन में देखिएगा तो ये माइक्रोलिथिक से किया जाने लगा शिकार। जैसे पहले तो आखेट से करते थे, फूट संग्राहक थे, जैसे मारा जानवर उसके बाद उसको रख लेता था, भंडारण कर लेता था, कुछ दिन के बाद भी खाता था, इस तरह का लोग करता था पहले। लेकिन अगर आप देखिएगा अच्छा से ना तो मध्यकालीन समय में, अब जैसे देखिए पाषाण काल में जब आखेट से करता था तो बड़े बड़े पत्थरों से लोगों को मारता था जानवर को। पता चला कि पत्थर बड़ा सा उठाया बीस किलो का, जानवर को मारने के लिए उठाया, जब तक उठाया तब तक जानवर उल्टा अटैक करके उसका टेटवा दबा दिया। तो कहने का मतलब वो आदमी ख़त्म।
वो आदमी खत्म हो जाएगा ना, अब टेटवा दबा देगा तो खत्म हो जाएगा। तब लोगों को लगा नहीं भाई बहुत दिक्कत है, इतना बड़ा बड़ा पत्थर उठा के जब तक हम उसको मारते हैं वही उल्टा मार देता है। तब लोगों को मध्यकाल जब देखेंगे तो मध्य पाषाण काल में देखेंगे तो मैक्रोलिथिक छोटे छोटे पत्थरों से बनाया हुआ औजार का प्रयोग करने लगा था लोग, क्योंकि जैसे छोटा छोटा औजार को उठाने में दिक्कत नहीं होगा, फटाक से जैसे जानवर अटैक करने वाला है हम अटैक कर देंगे उस पर, लेकिन 20 किलो पत्थर उठा के उस पर मुड़िया पर बजारने में कहीं वही मुड़िया पर अटैक ना कर दे, ऐसा होता है। आपको 20 केजी जैसे उधर से शेर आ रहा है, आप कहिएगा कि हम 20 किलो पत्थर उठा के उसका मुड़िया पर बजारेंगे, तब तक वो आपका मुड़िया को धर लेगा, ऐसा होता है। तो कुल मिलाकर जब आदिकाल समय में, पाषाण काल में शुरुआत दौर में देखेंगे, पूरा पाषाण काल में लोग आखेट से करता था, लेकिन धीरे धीरे मध्य पाषाण काल तक आते आते वो पत्थर का छोटा छोटा पार्ट से और उसको नुकीला बना बना करके औजार बनाया कि जिसमें जैसे जानवर अटैक करेगा हम फटाक से वार कर सकते हैं। तो वो माइक्रोलिथिक हो गया था, बाद में हुआ था माइक्रोलिथिक, लेकिन पहले आखेट से ही शिकार किया करता था। जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो बड़ा मजा का चीज़ होगा। आप लोग सपोर्ट नहीं करते हैं ना, नहीं तो हम इतिहास, भूगोल, economics, science, Jharkhand, current affair सब का धज्जियाँ उड़ा के रखते हैं, लेकिन आप लोग नहीं करते हैं, सीधा सा बात है, ठीक है। अब देखिए, अब इस वीडियो का हम जब डालेंगे तो डालते ही हुए देखेंगे तो तुरंत अभी जितना सब्सक्राइबर उससे बीस को पाँच पाँच छः कम हो जाएगा, फिर दो दिन के बाद वही पाँच ठो बढ़ेगा। तो पता नहीं लोग को सब्सक्राइब करने नहीं आता है या क्या करने आता है। हम सब्सक्राइब करने बोलते हैं, लगता है कि वो सब सब्सक्राइब करना जो करके रखा है वो फिर से करता है, क्या पता नहीं, <laughs> हमको नहीं समझ में आता है। हम जब सब्सक्राइब करने बोलते हैं, जैसे वीडियो डालेंगे तो कम हो जाएगा सब्सक्राइबर। तो इससे समझ में आता है कि वो सब्सक्राइब करने नहीं जान रहा है लोग कि वो लाल वाला बटन को एक बार दबाना है, ठीक है। मतलब पता नहीं अब क्या बोले, अब जो है आप लोग को अब कुछ हम बोलेंगे नहीं, जैसे होता है देखते हैं, पढ़ाते हैं। एक सेल्फ मोटिवेट होना पड़ेगा, आप उस पर डिपेंडेंट होकर नहीं कि सब्सक्राइबर बढ़ रहा है कि नहीं, लाइक बढ़ रहा है कि नहीं, ये सब देखेंगे तो नहीं पढ़ाने का मन करता है। वास्तविक बात बोलते हैं दिल का, एकदम नहीं मन करता है, एकदम लगता है कि अभी जैसे इतना अच्छा PDF वीडीएफ बनाते, सब बनाते, लेकिन नहीं मन करता है कि क्या मेहनत करने से कोई फ़ायदा है नहीं। एक तो देखता लोग है नहीं, फिर उसके बाद यहाँ पर पंद्रह दिन पहले, दस दिन पहले खाली पढ़ेगा। जैसे JSSC CGL कल होने वाला है तो दो दिन में सोचेगा लोग कि हम एकदम एकदम उखाड़ करके फेंक देंगे एकदम पूरा जेएसएससी का, तो हम एकदम तीर का तार कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। दो चार दिन में यहाँ पर ए, मतलब आपका डिग्री वाला तो पास होबे नहीं करेगा लोग, तो वो तो दूर की बात है। लेकिन अब सोच है तो हम क्या बोल सकते हैं। तो दो चार दिन एकदम पूरा रात दिन पढ़ेगा, और वही अगर रात दिन जो दो दिन पढ़ता है ना, अगर गलती से, जैसे लास्ट देखिएगा, जो भी जितना भी व्यक्ति हैं, दस दिन जो लास्ट में पढ़ते हैं आप लोग, दस दिन, अगर वो दस महीना पढ़ जाए, इसको दस मंथ अगर खाली पढ़ जाए ना, तो हम कहते हैं कि कोई भी दावा करते हैं कि कोई भी एग्जाम उससे ऐसा नहीं होगा छूट जाएगा। जैसा दस दिन लास्ट में करते हैं वैसा ही खाली दस महीना पढ़ जाइए लगातार, सब कुछ त्याग करके, देखिएगा कि आप कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाते हैं। लेकिन नहीं, दस दिन पढ़ेंगे, अरे दस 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 दिन में तो <laughs> कुछ नहीं होता है। कहने का मतलब आप क्या बोले, हम ठीक ज़्यादा बोलेंगे तो आप लोग बोलेंगे कि कुछ ज़्यादा ही बोलते हैं, इसलिए छोड़िए, पढ़िए, जैसा पढ़ रहे हैं वैसे ही पढ़िए, अब हम क्या कर सकते हैं। तो ये हो गया यहाँ पर। और याद रखिएगा यहाँ पर शैल चित्र भी मिला है, मतलब गुप्त काल का, मतलब यहाँ पर देखेंगे तो गुफा में एक शैल चित्र मिला है, मतलब प्रागैतिहासिक काल का बात कर रहे हैं, ठीक है, कब का, प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक। अब प्रागैतिहासिक काल में मतलब यहाँ पर देखा जाए तो शैल चित्र मिला है। शैल चित्र मतलब जो पत्थर पर जो किया जाता है ना शैल चित्र, वो मिला है। और ये शैल चित्र इतना ही नहीं है, गुफा में है, गुफा चैल, गुफा शैल चित्र यहाँ से प्राप्त हुआ है, तो थोड़ा सा याद रखेंगे, इम्पोर्टेंट है यहाँ पे पांडु, ठीक है, मांडू नहीं, मांडू आप लोग पढ़ चुके हैं। एक मांडू महोत्सव भी है, मांडू महोत्सव मध्य प्रदेश में होता है। एक मांडू हमरे यहाँ है जो यहाँ पर है, रामगढ़ में है। और ई है पांडु, ठीक है, पांडु, पांडु कहाँ पे है, तो पलामू क्षेत्र में पड़ता है। पांडु कहाँ पे है, पलामू क्षेत्र में। इसको लाल कर देते हैं, ठीक है, ठीक लगेगा, पलामू क्षेत्र को लाल कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए अच्छे तरीका से अगर आप देखते हैं तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ये हो जाता है कि इसमें क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और यहाँ से जितना भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो इम्पॉर्टेंट होगा, थोड़ा सा इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि मिट्टी का, मिट्टी की दीवार यहाँ से प्राप्त हुआ है, तो ये कभी ना पूछता है, इम्पॉर्टेंट नहीं है, मिट्टी का दीवार कहाँ से मिला है नहीं पूछता है। एक यहाँ पर चार पाई वाला एक पांडु से मिला है, चार पाई वाला, ठीक है, पाई वाला पत्थर मिला है, वाला पत्थर मिला है, ठीक है, पत्थर का एक यहाँ पर चौकी मिला है, ठीक है, पत्थर का चौकी मिला है, चार पाई वाला एक पत्थर का चौकी मिला है जो पटना संग्रहालय में रखा हुआ है। कहाँ पर, तो पटना का एक संग्रहालय है तो वहाँ पे रखा हुआ है पटना संग्रहालय में। अब बोलिएगा कि पटना संग्रहालय में क्यों रखा हुआ है, तो पटना संग्रहालय में इसलिए रखा हुआ है क्योंकि उस समय हमारे यहाँ संग्रहालय नहीं था। हमारे यहाँ उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में इधर संग्रहालय बनाया गया था, तो इसके बाद जो है वो संग्रहालय बना है। तो कुल मिलाकर ये पांडु से जो पत्थर का चारपाई प्राप्त हुआ था, या चौकी जिसको बोलते हैं, इस-, इसको चौकी कोई बोलता है, इसको चार पाई, ठीक है, पाई। तो चार पाई यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये दोनों याद रखिएगा, पत्थर का चौकी और चारपाई कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो पलामू से प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब पलामू के विषय में कुछ हम बता देते हैं। जैसे सबसे पहले पलामू से एक क्वेश्चन पूछता है, इसका बिहार से सीमा लगता है, पलामू का बिहार से सीमा लगता है। पलामू से इम्पॉर्टेंट एक बात पूछता है मंडल डैम, ठीक है, मंडल डैम, इसी को बोलते हैं कुटकू डैम, इसी को बोलते हैं मेदिनी राय बांध। और ये मतलब पलामू के क्षेत्र में है और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला यही बनेगा, क्योंकि ये उत्तरी कोयल नदी पर स्थित है और उत्तरी कोयल नदी सोन नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। और इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ जो देखेंगे तो 90% बिहार को फ़ायदा मिलेगा, औरंगाबाद जिला, उधर नवादा जिला, ठीक है, उसके बाद कैमूर के क्षेत्र को इसका थोड़ा लाभ मिलेगा और 10% लाभ इसको यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि पलामू के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा पानी की समस्या है। तो इसको लेकर के यहाँ पर इस ये डैम को चालू किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, शायद उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में ये चालू हुआ था। थोड़ा एक बार देख लीजिएगा, ये चालू हुआ था। बाद में इसको बिहार सरकार का पर्यावरण विभाग ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया था, तो बंद हो गया था। फिर 2017 में ये चालू हुआ है। तो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। ये जो है मेदिनी राय बांध, उसमें 24 मेगावाट पावर का बिजली प्लांट भी लगाया गया है, उत्तरी कोयल परियोजना भी इसे कहते हैं। तो ये थोड़ा याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। पलामू से ही इम्पॉर्टेंट रहेगा। जैसे वैसे पलामू किला है, लेकिन ये पलामू किला कहाँ पर है, तो ये याद रखेंगे, पलामू किला जो है वो कहाँ पर है, तो लातेहार में है, लातेहार, ठीक है। तो पलामू का किला कहाँ पे है, तो लातेहार में है। इसको थोड़ा सा सोच करके यहाँ पर देखिएगा, इसका भी थोड़ा रंग अलग ही कर देते हैं, क्योंकि बात है पलामू का किला, तो ये पलामू का किला जब अलग है तो अलगे रहे, ठीक है, लातेहार में है। तो याद रखेंगे पलामू का किला लातेहार में है। पुराना किला किसने बनाया था, नया किला किसने बनाया था, थोड़ा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। इससे पता चलेगा कि आप लोग कितना साथ चल रहे हैं, कितना बढ़िया से पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं आगे। आगे इम्पॉर्टेंट हो जाता है, बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है कौन सा, तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर है, एक है बारूडीह, ठीक है, बारूडीह, ठीक है। और ये बारूडीह जो है वो इम्पॉर्टेंट है सिंहभूम क्षेत्र में, ठीक है, ये याद रखेंगे सिंहभूम क्षेत्र में है। और यहाँ से एक चीज़ याद रखना है, पत्थर का, ठीक है, पत्थर का यहाँ पर मिला है हथौड़ा, हथौड़ा। अब पत्थर तोड़ने वाला हथौड़ा पत्थरे का है, तो ये अब पता नहीं कैसे पत्थर तोड़ता होगा। पाषाणकालीन क्षेत्र, सब पछा पाषाणकालीन क्षेत्र, अब तो पाषाणकालीन मतलब सब पत्थरे का रहेगा ना, थोड़ी वहाँ पाषाण मतलब पत्थर होता है, तो फिर पत्थर युग ही नाम है, तो कहाँ से लोहा लक्कड़ आ जाएगा उसमें, ठीक है। पक्की मिट्टी का मटके यहाँ से मिले हैं, तो ये भी याद रखेंगे, पक्की मिट्टी के, ठीक है, मिट्टी के मनके यहाँ से मिले हैं, पक्के मिट्टी के मटके मटके यहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो ये दो चीज़ें थोड़ा याद रखेंगे यहाँ से। इसके बाद सिंहभूम का एक और इम्पॉर्टेंट जगह है, ये तो हो गया, एक और इम्पॉर्टेंट जगह है जिसको कहते हैं बेनु सागर, बेनु सागर। तो बेनु सागर इम्पॉर्टेंट किस लिए है, तो यहाँ से सातवीं, ये भी सिंहभूम में है, कहाँ पे है, सिंहभूम। अब ये जो सिंहभूम में है याद रखेंगे यहाँ पे, तो ये सातवीं शताब्दी के, सातवीं शताब्दी के क्या मिले हैं, तो यहाँ से सातवीं शताब्दी का देखा जाए तो पूरी तरीका से यहाँ से जैन मूर्ति मिला है, जैन मूर्ति, ठीक है, जैन मूर्ति मिला है, सातवीं शताब्दी का जैन मूर्ति यहाँ से मिला है। और ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सातवीं शताब्दी के जैन मूर्ति कहाँ से मिला है, यहाँ से। और देखिए जैन लोग जो रहते थे ना सिंहभूम के क्षेत्र में, उसको सड़क कहा जाता था, स र क, सड़क कहा जाता था, याद रखेंगे। जैन लोग जो होते थे उसको सिंहभूम के क्षेत्र में सड़क, सड़क मतलब जब पैर में कांटा चुभ जाता है तो लोग उसको सड़क बोलता है कि सड़क चुभ गया है, तो वैसा ही मतलब सिंहभूम वाला लोग समझिए इस सबको सड़क बोलता था, मतलब कांटा जैसा इसको समझता था। वैसे जैन का क्षेत्र अब जो है ना, सबसे पढ़ा लिखा लोग हमारे यहाँ जैन ही है पूरा इंडिया में, ठीक है। ये सब सबसे शांति प्रिय होता है, लड़ता झगड़ता नहीं है, ठीक है। कारण है कि शिक्षा सबसे ज़्यादा है। जैसे इस्लाम धर्म में देखेंगे तो हम देखिए किसी धर्म को क्रिटिसिज्म नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस्लाम धर्म में देखेंगे तो सबसे कम शिक्षा का दर है। तो ऐसा मानता है लोग कि थोड़ा सा कुराफाती ज़्यादा कर देता है लोग सब। हिंदू धर्म दूसरा लिटरेसी रेट में सबसे कम है, तो देखिए ये सब भी कुराफाती करता है। लेकिन सबसे पढ़ा लिखा जो है ना, सबसे ज़्यादा वेल एजुकेटेड अगर धर्म में देखेंगे तो आपको जैन मिल जाएगा, ठीक है। इसीलिए जैन देखिएगा कभी भीख मांगता हुआ नहीं मिलेगा, कभी फुटपाथ पर आपसे कुछ मांगता हुआ नहीं मिलेगा। ये सब ज़्यादातर व्यापारी व्यवसायी होता है। कारण है कि ये धर्म कुछ इस तरह का है कि एग्रीकल्चर को इजाज़त नहीं देता, क्योंकि ये सब शांति प्रिय धर्म है, जीवों का हिंसा, जीवों का मतलब बचाने पर जोर देता है, मतलब जीवों की हत्या बहुत बड़ा पाप है ये सब का। तो ये सब खेती बाड़ी नहीं कर सकता, क्योंकि खेती बाड़ी में कीट और ये सब नाशक का प्रयोग करके तो बड़ी मारा जाता है। तो इसीलिए सब बिजनेसमैन होता है, ज़्यादातर बड़े बड़े बिजनेसमैन देखेंगे तो जैन लोग होता है।
ठीक है। तो ये सिंहभूम के क्षेत्र में, यहाँ पर बेनी सागर के क्षेत्र में जैन मूर्ति मिला है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। सड़क क्या है ये अगर पूछे तो जैनियों को मतलब सिंहभूम के क्षेत्र में सड़क कहा जाता था, ये याद रखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है, ठीक है। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट जगह है बोनगरा, ठीक है, यहीं पर है बोनगरा, ठीक है, बोनगरा। अब ये बोनगरा जो है वो है कहाँ पे? पूर्वी सिंहभूम में, ठीक है, ये है पूर्वी सिंहभूम में, सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम मतलब जिसमें जमशेदपुर सबसे बड़ा शहर है वो पूर्वी सिंहभूम में है। तो यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है वो याद रखेंगे, हाथ से बना हुआ, हाथ से बना हुआ, बना हुआ यहाँ प्राप्त हुआ है क्या? मृद, ठीक है, मृद भांड। तो ये इंपॉर्टेंट है, मृदु भांड या मृद भांड इसको बोलते हैं। पत्थर के मनके प्राप्त हुए हैं, पत्थर के मनके प्राप्त हुए हैं, ठीक है, मनके, मिट्टी के भी मनके बनते थे, ठीक है, ये इतिहास में पढ़िएगा पूरा डिटेल से। इसके बाद यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है क्या, तो इम्पॉर्टेंट है कुल्हाड़ी भी यहाँ से प्राप्त हुआ है, कुल्हाड़ी यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा, बोनगरा से इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। एक है यहाँ पर इम्पॉर्टेंट, इसको भी देख लेते हैं, यहाँ से इसको हटा देते हैं, ऐसे मैप रखे थे कि कुछ कुछ बताएंगे लेकिन ऐसे ही बता देते हैं बिना मैप का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है, आगे देखते हैं बाना घाट, बाना घाट, ठीक है, बाना घाट या बाना घाटी क्षेत्र, वैसे घाटी लिख लीजिए आप लोग, घाटी मत लिखिए, घाट। बाना घाट जो है वो कहाँ पर है? पूर्वी सिंहभूम। ये भी कहाँ पे है? तो पूर्वी सिंहभूम में पड़ता है। और पूर्वी सिंहभूम मतलब कि जमशेदपुर उसका सबसे बड़ा शहर है। कभी-कभी लोग जमशेदपुर को जिला बोल देता है, वैसे जमशेदपुर जिला नहीं है, वो एक आपका शहर है, सेंसर सिटी है, पूरा भारत का पहला, फिर कचरा प्रबंधन करने वाला प्रमुख शहर है वो, ठीक है। बहुत कुछ है उसको बताते हैं आगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या मिला है, तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर एक रहेगा काले रंग का मृत भांड, ठीक है। आपसे रंग के आधार पर पूछे तो याद रखेंगे काला रंग का जो मृत भांड है वो यहाँ से प्राप्त हुआ है। मृदु भांड बोले या मतलब यहाँ पर इसको मृत भांड बोलते हैं, एक ही बात है। तो ये यहाँ से प्राप्त हुआ है। फिर उसके बाद आपको एक याद रखना है लोहरदगा, लोहरदगा, ठीक है। अब लोहरदगा जो है वहाँ से क्या प्राप्त हुआ है, तो ई क्वेश्चन पूछने वाला बनता है, कांसे का प्याला, ठीक है, कांसे का प्याला, ठीक है, कांसे का प्याला, कांसे का प्याला यहाँ से प्राप्त हुआ है। फिर उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर बनता है ये नामकुम, नामकुम कहाँ पे है? तो नामकुम आपको पता है ये रांची में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? तो रांची में नामकुम पड़ता है। और यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है? तो याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, तांबे का, ठीक है, तांबे एवं लोहे का, लोहे लोहे के औजार प्राप्त हुए हैं। तांबा एवं लोहे के औजार यहाँ से प्राप्त हुआ है, ठीक है, तांबा एवं लोहे का औजार और बान का फलक, ठीक है, बान के फलक, फलक, बान के फलक प्राप्त हुए हैं और तांबा के औजार प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? नामकुम से। झरनों का शहर, शहीदों की नगरी, हुंडरू जलप्रपात, ऑक्सीजन पार्क, इसके बाद यहाँ पर Samrat Ashok park, Kanke dam, mental research centre, फिर आपका राजेंद्रा इंस्टीट्यूट मतलब मेडिकल इंस्टीट्यूट, फिर उसके बाद रांची विश्वविद्यालय, जेवियर कॉलेज, फिर बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये सब कहाँ पे है? तो ये आपको रांची में देखने को मिलेगा। याद रखिएगा, ये सब हम एडिशनल बताते हैं, वो कहीं ना कहीं पूछा जाता है। तबर जो 28 तारीख को हुआ था, मतलब JSSC CGL का एग्ज़ाम, वो रांची जिला हम पढ़ाए हैं बहुत डिटेल से, उसी से दो तीन क्वेश्चन सीधे पूछ लिया था। आप चैनल में जाके देखिए, बहुत कुछ पढ़ाया हुआ है, लेकिन आप लोग देखेंगे तब ना, इतना कुछ पढ़ाया हुआ है कि हमको डर लगता है कि हमारा वीडियो सब्सक्राइबर से ज़्यादा ना हो जाए, और इसीलिए नहीं पढ़ाते। ये शर्म का बात हो जाएगा मेरे लिए कि वीडियो कम है, अब वीडियो ज़्यादा है और सब्सक्राइबरें कम है, इसीलिए नहीं पढ़ाते हैं ज़्यादा, ठीक है। जो बात रहता है वो रियल बता देते हैं, ऐसा नहीं कि हम कुछ छुपा पा के बोलते हैं, नहीं, जो बात है सच बात है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मुरद, मुरद, और ये मुरद क्षेत्र जो है याद रखेंगे खूंटी के क्षेत्र में पड़ता है मुरद। और यहाँ से जो है, यहाँ से क्या मिला है तो याद रखेंगे यहाँ से क्या मिला है, तांबे का, तांबे की सिकड़ी यहाँ से प्राप्त हुई है, सिकड़ी प्राप्त हुई है, ठीक है। गला में जो महिला लोग पहनती है ना, उसी को बोलते हैं। और एक है कांसे का, कांसे की अंगूठी, अंगूठी, कांसे की अंगूठी और तांबे का सिकड़ी प्राप्त हुआ है, ये याद रखेंगे। और यहीं का एक जो है मतलब खूंटी का दरगामा, ठीक है, गामा, दरगामा जो क्षेत्र है ये भी खूंटी का है। ये ताम्र काल का, ताम्र यहाँ पे पाषाण काल का अगर देखा जाए तो इस काल का एक गांव प्राप्त हुआ है, यहाँ पर गांव प्राप्त हुआ है, ताम्र पा-, पाषाण काल का एक गांव प्राप्त हुआ है, तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखेंगे। इसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे खुट्टी से तो इम्पोर्टेंट है बिरसा मुंडा, उलीहातू गांव, डुम्बारी पहाड़, जयपाल सिंह मुंडा द ग्रेट लीडर, ठीक है। उलगुलान विद्रोह यहीं से हुआ था खुट्टी के क्षेत्र से। गया मुंडा का संबंध भी खुट्टी से है। अर्जुन मुंडा अभी चुनाव हारे हैं, ठीक है, अब कौन जीते हैं बताइएगा, ठीक है। ये सब चीज़ याद रखिए क्योंकि इम्पोर्टेंट है खुट्टी, इसलिए क्योंकि झारखंड के भगवान कहे जाने वाले बिरसा मुंडा का जन्म इसी क्षेत्र में हुआ था। इसके बाद इम्पोर्टेंट है यहाँ पे झरिया। झरिया जो कोयला क्षेत्र है ये कहाँ पे है? तो धन, ठीक है, धनबाद। ये देखिए पहले जो है ना दो सौ चौंसठ प्रखंड हुआ करता था, लेकिन झरिया को, झरिया को मिला दिया गया धनबाद, धनबाद नगर निगम में, नगर निगम में। तो धनबाद नगर निगम में इसको मिला दिया गया तो दो सौ तिरसठ प्रखंड अब रह गया है झारखंड में। कितना प्रखंड रह गया है? तो दो सौ तिरसठ प्रखंड रह गया है, याद रखिएगा। और ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है? तो पत्थर के कुल्हाड़ी, पत्थर की कुल्हाड़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन झरिया से जो बताएंगे वो इम्पॉर्टेंट है। पत्थर के कुल्हाड़ी और भाला यहाँ से प्राप्त हुआ है। भाला, अब भाला कौन फेंकता है आप लोग बताइएगा, भाला कौन फेंकता है इंडिया के लिए? और जो जापान में हुआ था ओलंपिक, उसमें कौन भाला जीता है, मतलब गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो भाला भी यहीं से प्राप्त हुआ है। तो याद रखिएगा झरिया को पुनर्वास किया गया, उसको अब दूसरे जगह शिफ्ट किया जा रहा है, पूरा एक बसाया जा रहा है झरिया को, क्योंकि झरिया में यहाँ पे पूरा झारखंड का नहीं पूरा भारत का 90 परसेंट कोकिंग कोल जो है, कोकिंग कोल जो है वो कहाँ से मिलता है? तो झरिया के क्षेत्र से मिलता है। और झरिया जो है बहुत अधिक मात्रा में कोयला उत्पादन करता है, ठीक है। तो कोयला के लिए झरिया जाना जाता है। इसी तरह से कोयला के लिए सिकनी कोयला क्षेत्र जाना जाता है। सबसे पहले पूरा भारत में देखेंगे तो कोयला की खुदाई कहाँ से हुआ? रानीगंज, रानी रानीगंज, रानीगंज कहाँ पे है? रानीगंज, ये रानीगंज। अब ये कहाँ पर है? तो ये वेस्ट बंगाल में है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, वो याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट है लुपुंगढ़ी। अब ये इम्पॉर्टेंट है, नया पेज ले लेते हैं क्योंकि इसमें कोई दिक्कत तो है नहीं, बड़ी सारा पेज मिल जाएगा हमको। देखिए लुपुंगढ़ी, और यहाँ से खाली यही पूछता है कि क्या मिला है, तो कब्रगाह, ठीक है, कब्रगाह, कब्रगाह, कब्रगाह यहाँ से मिला है, याद रखेंगे। और ये इम्पॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से सीधे इसका सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जितना भी बात बताएं आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बार बार नहीं बोलेंगे कि कितना सब्सक्राइब करने, सब्सक्राइब करने, अगर करने का मन होगा तो आप कीजिएगा, क्योंकि बोलने से उल्टा घट जाता है तो बड़ी दुख होता है, इसलिए बोलना ठीक नहीं है। आप लोग को जो अच्छा लगे कीजिए और कोशिश करेंगे कि आप सेल्फ मोटिवेट होकर के पढ़ाएं कि चलो पढ़ाना है। हमको लगा था कि अगर चैनल ग्रो करेगा तो कल को इंटरव्यू देना पड़ेगा तो वहाँ पर पूछेगा कि इतना साल से गैपिंग बीच में क्या कर रहे थे, चार साल पाँच साल का गैपिंग। तो अगर मेरे पास दस हज़ार सब्सक्राइबर होता तो हम कह सकते थे कि सर हम यूट्यूब पर कुछ पढ़ा रहे थे और कुछ नॉलेज और कुछ जानकारियाँ बांट रहे थे। लेकिन क्या है कि पाँच हज़ार सब्सक्राइबर है तो वहाँ बोल करके अपनी बेइज्जती थोड़ी करवाना है, नहीं बोलने जाएंगे, कहेंगे कि कुछ और ही कर रहे थे, मतलब थोड़ा बोल सकते थे कि पढ़ा रहे, क्योंकि आप लोग से भी साथ जुड़े हुए हैं, अपना घर परिवार से भी जुड़े हुए हैं, खेती बाड़ी भी हम लोग का होता है वो उससे भी जुड़े हुए रहते हैं हम लोग, ठीक है। तो बहुत सारा संघर्ष है, मेहनत है, लेकिन हम इस इसको प्रेफर ज़्यादा करते क्योंकि इसमें हम इसमें भी टाइम दे रहे थे। लेकिन देखिए कि अब सब्सक्राइबर नहीं है तो इसको बात को बोलना कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं फिर, अच्छा मतलब आप लोग का सपोर्ट प्यार मिलता है तो फिर से आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।